Hello everyone, आज हम Math magic पढ़ेंगे Standard 4th Chapter 1 में हम आगे देखेंगे Question 8 Answer the following questions based on the pictures given below क्या करना है? यहाँ पे बहुत सारे pictures दिये है उसके base पे हमें यह दोनों question के answer लिखने है A, B, C, D, E, F, Picture G, H, I, J और K कहां तक picture दिये है? Picture A से लेकर picture K तक अब question देखते है Which pattern is made in a circle? इसमें से देखो कौन सी pattern है? उसमें आपको circle जैसा दिखता है चलो बचो Picture A में है? नहीं है B में? नहीं Picture C में? नहीं Picture D में भी? नहीं Picture E में दिखता है देखो circle जैसा दिखता है इसलिए यहां पर आएगा एक E F में नहीं दिखता G में भी नहीं दिखता H में नहीं दिखता Circle नहीं दिखता I में भी नहीं दिखता J में circle दिखता है और दूसरा आएगा छे एंड छे के में भी दिखता नहीं है नेक्स्ट क्वेस्ट्टन इन वीच पेटर्न्स मिरर हाउस कैन भी सीन यहाँ पे बहुत सारी पेटर्न है उसमें से कौन सी यसी इमेज है कौन सा यसा पिक्चर है जिसको आप मिरर हाउस में भी देख सकते हो मतलब कि वो वाला इमेज है उसको आप ऐसे उपर करोगे दो पार्ट करकर तो सेम टू सेम पार्ट बनेगा चोलो देखो इसमें से किसमें से यसा दिखता है पिक्चर एच में दिखता है कहाँ पे एच में देखो यह वाला पॉर्षन बीच में से काट कर आप उसके उपर रखोगे तो सेम टू सेम पैटर्न बनेगा इसलिए यहाँ पे आएगा एच वोट आर ब्रिक्स मेड़ोफ पूट राउंड अराउंड धेम यहाँ पे उप्जेक्ट दिये है उसमें से आपको देखना है कि कौन सा ठींग है वो यूज होता है ब्रिक्स बनाने में चलो वूड यूज होता है ब्रिक्स बनानी है क्या ब्रिक्स बनाने में कौन सी चीज़े यूज होती है उसमें राउंड करना है Wood नहीं होता है Clay से brick बनती है इसलिए Clay में आएगा round Glass नहीं use होता Stone यानि कि पत्थर नहीं होता use Iron यानि कि लोहा use होता नहीं है Sirf और Sirf Clay ही use होता है इसलिए Clay में round Question 10 Which of the following materials are not used to make a wall? Put round around them क्या करना है? यहाँ पे materials दिये है उसमें से आपको वहाँ पे circle करना है जो wall बनाने में use होता नहीं है हमारे घर पे wall होती है ना Wall से ही तो घर बनता है चलो, नहीं होता है उसमें करना है चलो, wood, wood use होता है लकड़ी रखते हैं ना उसमें जब वोल बनाते है तब आईरन भी यूज होता है स्टोन यानि की पत्थर वो भी यूज होता है प्लास्टिक अमारे घर पे जो दिवार बनाते है तब उसमें प्लास्टिक का यूज होता है नहीं होता है जो चीज़ का यूज नहीं होता है वोल बनाने में उसमें सर्कल करना है इसलिए प्लास्टिक का यूज नहीं होता है तो यहाँ पे प्लास्टिक पे आएगा सर्कल नेक्स्ट वन है ब्रिक, ब्रिक से तो वोल बनेगी इसलिए ब्रिक का यूज होता है Question 11 Make the photo of each wall with the correct drawing pattern below यहाँ पे देखो 1, 2 और 3 नंबर की wall के picture pattern D है और नीचे कौन सी D है? A, B और C अब देखना है चलो यह नीचे से सुरू करो और देखो कि सामने कौन सा मेच होगा इसमें देखो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पे सेम टू सेम वेशा कौन सेप्ट किस में है? देखो जलो यह रहा B में देखो 1, 2, 3, 4 और 5 यह वाला मेच किधर आएगा? B में आएगा अब सेकेंड वाला यह वाला देखो जलो 1, 2, 3, 4 है ना? वेशा वाला कहां पे हे देखो जलो यह रहा देखो है? वेशा ही है ना इधर इसलिए दूसरा वाला है वो C में आएगा अब लास्ट वाला बचा है वो कहां पे आएगा बचो? A पे आएगा चलो चेक कर लो 1, 2, 3, 4, 5 वेशा ही है इधर भी देखो है ना? 1, 2, 3, 4 और 5 थ्री वाला है वो A में आएगा Question 12 Make your own जाली patterns on the wall drawn below यहां पे एक wall draw की है उसमें आपको जाली pattern देखो यह जाली जैसे साथ दिखता है मैंने यहां पे draw कर ही रखा है आप अपने मुधा भी जाली pattern बना सकते हो देखो यहां पे जाली जैसा दिख रहा है ओके? जाली pattern आप अहां पे दिख सकते हो temple wall पे दिख सकते हो उसमें कैसा होता है? कोई shape दिखता है बीच में देखो यहाँ पे कौन सा shape दिखता है बचो प्लस का दिखता है देखो जाली pattern में प्लस का shape ओके आप अपने बुता भी जाली pattern बना सकते हो Question 13 Draw जरूखा patterns on the wall given below यहाँ पे देखो जरूखा जैसा दिखता है एसा कहाँ पे दिखता है monuments पे दिखता है ताज महल में वहाँ पे जहाँ पे जो monuments है उज़र आप एसा जरूखा का pattern देख सकते हो Question 14 Draw axe using bricks क्या है axe उसमें कैसा दिखता है कौव जैसा दिखता है कैसा कौव जैसा देखो यहाँ पे मैंने एक axe bricks से यहाँ पे जो space दी है उसमें बना कर रखी है आपस कहाँ पे दिखेंगी हमें caves में दिखेंगी palaces में दिखेंगी step well में दिखेंगी Question 15 Draw two floor patterns using bricks कितनी floor pattern बना नहीं है दो यहाँ पे दो खाली जगह दी है यह पहले वाली floor pattern देखो floor pattern है यह bricks से यहाँ पे एक bricks दूसरी तीसरी वेसे मैंने सब bricks यहाँ पे अरेंज की है और इधर कैसे bricks arrangement है 1, 2, 3, 4, 5, 6 वेसे पूरी की पूरी bricks का arrangement है Thank you